हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Sangeeta ojha आप सबका स्वागत करती हूँ। आइए आज एक साल बच्चे की टोपी बनाते हैं। तो ये टोपी हमने कॉटन की बनाई है क्योंकि अब सर्दियाँ कम हो गई हैं और हल्की गर्मी शुरू हो गई, तो बच्चों के लिए कॉटन की टोपी बहुत ही अच्छी रहती है। देखिए कितनी अच्छी बनी है। तो आइए इसका मेजरमेंट जान लेते हैं कि क्या है। तो ये हमने देखिए कपड़ा ले लिया है, ये उल्टी साइड है कपड़े का और इसकी लंबाई साढ़े बारह इंच है और चौड़ाई भी साढ़े बारह इंच है। चौकोर कपड़ा लेना है आपको, कैसा भी बचा कपड़ा हो, कॉटन का हो तो ज़्यादा अच्छा है। ऊपर का कपड़ा टेरिकॉट का भी चलेगा, ऊपर का कुछ भी चलेगा, लेकिन नीचे की लाइनिंग जो है वो कॉटन की होनी चाहिए। तो ये देखिए अभी ये कपड़ा बराबर कट चुका है। इसी के नाप से हमने इसका अस्तर काट लिया है, लाइनिंग, जो कि बहुत ही सॉफ्ट है दोनों कपड़ा। उल्टी साइड अंदर है, उसके ऊपर हमने लाइनिंग रखी है और ये सीधी साइड है। अब आप इधर से फोल्ड करें या उधर से फोल्ड करें, क्योंकि कपड़ा चौकोर है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और चार इंच हमने यहाँ से ले लिया है गुलाई के लिए, तो चार इंच पे हमने गुलाई दे दी है। अब इसकी कटिंग कर देंगे। आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ज़रूर ये कैप बनाइए, क्योंकि बच्चे अब ऊनी कैप नहीं पहनेंगे। तो ये कैप बहुत ही कंफर्टेबल है बच्चों के लिए। ये देखिए ये कटिंग हो गई है। अब दोनों तरफ हमने कट भी लगा दिया है। अब बच्चे का जो आगे का इस कान से उस कान तक नाप है वो साढ़े बारह इंच के भी करीब है, लेकिन हमने आधा इंच इसमें एक्स्ट्रा लिया है। और ये ढाई इंच चौड़ाई पट्टी काटूंगी तो ढाई इंच की पट्टी ये कर दी है। जो आगे बच्चे के फोरहेड पे आएगा ये वो पट्टी है।
ये ढाई इंच यहाँ से हम लेंगे, आगे का है ये,
तो ये मैं तेरह इंच पे कटिंग कर दूंगी, क्योंकि कपड़ा अगर थोड़ा सा ज़्यादा है तो ठीक है, बाद में कट कर लीजिए।
ये है तेरह
अगर थोड़ा सा कम पड़ जाता है तो फिर मुश्किल हो जाती है, इसीलिए हमने थोड़ा सा आधा इंच ज़्यादा ही कटिंग किया है।
यहाँ से एक कट लगा, ये आ जाएगा बच्चे के।
इसमें भी बीच में कट लगा दिया है, ये गोलाई पे आ जाएगा। और अभी हम इसमें पीछे पट्टी बांधने के लिए और पीछे की जो पट्टी लगेगी गर्दन पे उसके लिए ये पट्टी काट लेती हूँ, डेढ़ डेढ़ इंच की। दो पट्टी इसमें कटेगी, जॉइंट आ जाएगा।
एक ही पट्टी, एक ही पट्टी निकाल लेंगे।
अभी इसको बराबर करके और इसको कटिंग कर देंगे। और प्लीज़ दोस्तों, आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको वीडियो सबसे पहले मिले। तो ये दोनों पट्टी हमारी चौदह इंच की है, यानी टोटल अट्ठाईस इंच हो जाएगा। आइए अब हम इस पर क्या करते हैं, इसको पहले हम लंबे टाके से इसको कच्चा कर देंगे। लाइनिंग को और मेन फैब्रिक को दोनों को जॉइंट कर देंगे। ये बिल्कुल रफ सिलाई होती है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा इसकी भी कटिंग कर देंगे। हमारे नए भाई बहन हैं वो भी आराम से बना सकते हैं टोपी। बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ। अब हम इसमें यहाँ से लेके और वहाँ तक उस कोने तक प्लेट डालेंगे, पीछे का हिस्सा छोड़ते हुए। अब हम पूरे में प्लेट डाल देंगे, बिल्कुल बराबर प्लेट डालते हुए। तो अभी इसमें हम पूरे में प्लेट डाल देंगे छोटे छोटे, बिल्कुल बराबर, न ज़्यादा चौड़े प्लेट हो और ज़्यादा दूरी पर हो, बिल्कुल पास पास में एक जैसे प्लेट डालते हुए पूरे में प्लेट डाल देंगे। प्लेट डाल के एकदम से गोल टोपी बन जाएगी ये। ये देखिए, अब एक बार प्लेट डाल के इसको हम नाप लेते हैं कि कितना आ रहा है, कि साढ़े बारह इंच आ रहा है ये। अब ये जो दो पट्टी है तीन इंच की चौड़ाई ले ली है, इसको भी हम जॉइंट कर देंगे। जॉइंट करके इसको डबल फोल्ड करके एक सिलाई मार देंगे। सिलाई करके ये करीबन है तेईस इंच। अब इस पर भी हम दूर दूर पे प्लेट डाल देंगे। बहुत पास भी नहीं डालना है और बहुत दूर भी नहीं डालना है।
इसको हम बच्चे के माथे पे प्लेट लगाएँगे, जो कि पहले की टोपी में भी मैंने लगाया हुआ है, जो आप लोगों ने बहुत पसंद किया है और बहुत प्यार दिया है। तो ये भी, इसमें भी जो कपड़ा थोड़ा बच रहा था तो उसमें भी हमने लगा दिया है। आप भी बनाइए छोटे बच्चों के लिए, बहुत अच्छी लगेगी। देखिए फ्रिल लग के और सुंदर हो गया ये। और ये आगे की पट्टी है, एक बार फिर से नाप के दिखा देती हूँ, साढ़े बारह इंच। और इसको अंदर से लगाएँगे और ऊपर को फोल्ड करेंगे। अंदर से सिलते हुए ऊपर को पट्टी फोल्ड करेंगे। ऊपर से लगा के अंदर को भी फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन जब हम अंदर से लगा के ऊपर को फोल्ड करते हैं तो बराबर सिलाई और फिनिशिंग के साथ ये पट्टी बन के तैयार हो जाती है। अब इसको आप जितना चौड़ा चाहें उतना चौड़ा या पतला आप अपने हिसाब से फोल्ड कर सकते हैं इसको। और जो सिलाई हमने सिलाई चलाई थी उसी सिलाई पे आप सिलाई चलाएं, फोल्ड करके उसी सिलाई पर आप सिलाई चलाएं। देखिए जैसे मैं इसमें दिखा रही हूँ। देखिए बिल्कुल परफेक्ट पट्टी लग के तैयार हुई है, ना मोटी है ना पतली है और ना आगे है ना पीछे है। ये जो ये पट्टी हमने जॉइंट की थी डेढ़ इंच वाली है, जो ये पीछे का जो हिस्सा है वो है, और ये जो जॉइंट है वही ये बीच का हिस्सा है। इसमें अभी क्या करेंगे, इसमें जॉइंट करने से पहले एक प्लेट डाल दूंगी, छोटी छोटा सा बिल्कुल। आप चाहें तो बॉक्स प्लेट भी डाल दें, बच्चों के गर्दन के हिसाब से आप प्लेट डाल सकते हैं। तो इसमें मैं एक ही प्लेट डालूंगी। अभी जो जहाँ जॉइंट है वही वहाँ से इधर को नापते हुए वो बीच का हिस्सा हो गया है जो जॉइंट है कपड़ा। आधी पट्टी इधर होनी चाहिए और आधी पट्टी उधर होनी चाहिए। बीच में करके इसको सिल दूंगी।
देखिए बराबर फोल्ड करते हुए। अब जिस, जितना पट्टी इधर बचा है कपड़ा और उतना ही उधर बचा है कपड़ा, क्योंकि बीच हिस्सा टोपी का ले लेंगे और बीच हिस्सा पट्टी का, तो ये दोनों तरफ कपड़ा बराबर बचेगा। आइए अब इसको फोल्ड कर देते हैं। बांधने वाला हिस्सा जो है उसको हम पतला ही फोल्ड करेंगे, यानी आधा इंच के करीब है ये। और यहाँ पर थोड़ा सा चौड़ा कर देंगे, एक पॉइंट के करीब। देखिए टोपी बनके तैयार हो गई। बहुत ही प्यारी टोपी बनी है, आप भी बनाइए और बिल्कुल कम कपड़े में। Thank you.